अक्सर कौई और उल्लू की आवाज को मनहूसियत से जोड़ कर देखा जाता है लेकिन हर बार ऐसा नहीं होता देखना होगा कि आखे कौई या उल्लू की आवाज किसी बात का संगेत देती है अलागी यह धारण जन अश्रूती पर आधारित ही ऐसी किसी बात में विज्ञान खोजना मुश्किल होता है यह परंपरा और मानियता पर आधारित बाते होती है इसे अन्विश्वास भी माना जाता है कौई की आवाज प्रथम प्रहर में कौई की आवाज सुनाई दे तो अतिती आ सकता है दूसरे पहर में व्यापार में लाब हो सकता है प्रथम प्रहर में दक्षिन दिशा में कोई की आवाज सुनाई देना अर्थ लाब कराता है मध्यानेह में सुनाई दे तो पद की प्राप्ती होती है लेकिन तीसरे और चाओ थे प्रहर की आवाज का मतलब यह कि खराब संदे इश्प्राप्त होगा किसी नगर या ग्राम में कौं का जोंड इक्था हो तो विवाद का कारण बनता है यदि किसी कौं का जोंड उच्छ स्वर में शोर मचाएं तो उस स्थान पर कोई संकट हो सकता है घर पर बहुत सारे कौं का बेटनाम रित्यूट तुल्य कष्ट देता है चलते हुए सिर पर काउं का स्पर्ष करना भी स्वास्तय और आयू के लिए अच्छा नहीं होता रात में कौवे बोले दिन में गीदर बोले तो अवश्य ही कोई बड़ा उपद्रव होगा उलू की आवाज उलू का रोना भी किसी गंभीर संकट की सूशना होती है यदि उलू की आवाज रात्री के प्रथम प्रहर, द्वितिय और चतुर्प्त प्रहर में सुनाई दे तो इच्छा के पूर्ण होने के संकेते हैं इस से अर्थ लाब, व्यापार में लाब और राजदरबार आदी में लाब मिलेगा लेकिन एक ही दिशा में उलू का बार बार आ आवाज देना, उसका दिखना, ज्यादा कल्यान कारी नहीं है, यह संकट की सूचना है या इसे आपकी सेहत खराब होने की सूचना भी माना जा सकता है, अगर उलू बार बार उच्छ स्वार में बोले तो आर्थिक हानी का संकेत है, अगर रात में आप यात्रा के लिए नि कल रहे हैं और उलू प्रसन्नता पूर्वक मध्यम स्वार में बोले तो यह शुब संकेत है,